मैंने कहा था करकरे आतंकी की गोली से मरे, इसलिए वो शहीद हैं और इस शहादत का सम्मान है। परंतु उस समय की कांग्रेस की हुकूमत ने और ड्रेस का, एजेंसी का जो मिसयूज़ किया, बिना गुनाह साबित करते हुए भगवा हिंदू आतंकवाद के आरोपियों की कॉन्स्पिरेसी में जो और उनको बंदी बनाया गया, उन पर जुल्म किए और एक नारी पर जो जुल्म किए, इसलिए उसको ये अत्याचार करना शोभा नहीं देता था, ये उसने अशोभनीय किया। तो भी प्रज्ञा ने अपने स्टेटमेंट के अंदर शोर मचने पर सुधार करके मानवता दिखाई। इसी मानवता को हम सब देशवासियों को, पत्रकार और सबको और गहन करना चाहिए। उसने कहा कि मैं उसको देशभक्त मानती हूँ, परंतु उसने जो कांग्रेस के इशारे पर मेरे ऊपर अत्याचार किए, क्या अपने ऊपर होने वाले अत्याचार की कथा नहीं बतानी चाहिए? आप ऐसा चाहते हैं? क्या आप ये चाहते हैं वर्दी ने जनता पर और साध्वी पर और नारी पर अत्याचार करने चाहिए और किसी एजेंसी का दुरुपयोग सरकार ने करना चाहिए? इसलिए जहाँ एक देशभक्त है, सम्मान है, वहाँ उसके अत्याचार की कथा है, इसको भी तो देश ने समझना चाहिए। अगर आप इसमें से संतुलन खोकर मेरे किसी वाक्य का दुरुपयोग करते हैं तो मैं कहूँगा आप भी पापी और अपराधी हैं।